नमस्कार and welcome to Study Glows my dear friends. मेरा नाम है Prashant Mavani. I hope you all are doing good. दोस्तों, आज हम एनिमल के बारे में बात करने वाले हैं। I am not talking about Animal movie, मैं बात कर रहा हूं यहां पर अफ्रीका के सबसे बड़े एनिमल african elephant के बारे में हम बात करने वाले हैं। और एक बहुत सी वियर्ड सी खबर सामने आई है कि Botswana के जो प्रेसिडेंट हैं मसीसी साहब, उन्होंने जर्मनी को यह धमकी दी है कि भाई हम आपको बीस हजार जितने हाथी जो हैं वो भेज रहे हैं। We are going to send twenty thousand elephants to Germany. अब हाथी और वो भी बीस हजार जितने हाथी को भेजना, इट्स नॉट पॉसिबल. लेकिन इतनी बड़ी बात उन्होंने, इतनी एग्रेसिव बात इसलिए सामने रखी है क्योंकि जर्मनी जो है उसने ये प्रपोजल रखा है कि आने वाले समय में जर्मनी की सरकार जो है वो trophies पर और ज्यादा लिमिट्स क्रिएट करने वाली है। trophies का मतलब होता है कि आपने शिकार किया, राइट? तो हमने देखा है ना पुरानी फिल्मों के अंदर दिखाया जाता है, खास करके हॉरर फिल्म्स के अंदर के दीवारों पर जो हिरन है या फिर शेर या फिर जो भी अलग अलग एनिमल्स को आपने शिकार करके मारा है तो उसका जो एक सिर रखा जाता है, तो इस, इन सारी चीजों को trophies कहते हैं, हंटिंग trophies. तो ये trophies पर जर्मनी स्ट्रिक्ट रूल्स बनाने के बारे में सोच रहा है, ऐसा प्रपोजल रखा और Botswana की सरकार ने इतना एक एग्रेसिव स्टेटमेंट भी दे दिया। तो ऐसा क्यों, right? This is a big question. अब Botswana की बात आई है तो I am sure National Geography channel में Animal Planet and then you have this Discovery Channel, तो Botswana को हमने कई बार देखा है लेकिन इतनी गहराई से हमने कभी इस देश को स्टडी नहीं किया। आपकी स्क्रीन पर अफ्रीका का मैप है and the credit goes to Nations Online project for this very very beautiful map. अब दोस्तों हम इस क्षेत्र की बात कर रहे हैं, राइट? सदर्न अफ्रीका के देशों की बात कर रहे हैं, right? South Africa is another country, एक देश है, लेकिन we are talking about Southern Africa. अब देखिए यहां पर ये रहा Botswana, as you can see, right? ये Botswana, दक्षिण में साउथ अफ्रीका है, इसके अगर आप वेस्ट में देखेंगे तो नामीबिया नाम का देश है, राइट? कितनी इंटरेस्टिंग यहां पर स्ट्रेट लाइन वाली बॉर्डर्स हैं। और यहां पर नॉर्थ ईस्ट में हम देख सकते हैं कि जिम्बाब्वे के साथ बॉर्डर शेयर करता है। ऊपर अगर आप देखेंगे तो यहां पर आप देखिए इस देश के साथ एक छोटी सी बॉर्डर है जाम्बिया के साथ, और यहां पर मोजाम्बिक भी है। ये सारे देशों को थोड़ा देख लीजिएगा, राइट? अंगोला को देख लीजिए, Namibia, South Africa, Mozambique, Zimbabwe और Botswana को हम स्टडी कर ही रहे हैं। द रीजन इसके ये सारे देश जो मैंने मेंशन किए ना, तो ये सारे देश बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर इनके कैपिटल्स को स्टडी करना, ये सारी चीजें थोड़ा आपको होमवर्क करना पड़ेगा। एक इंटरेस्टिंग चीज जो है दैट इज कि ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न जो है 23.5 डिग्री साउथ की लाइन जो है ये Botswana से गुजरती है, राइट? तो मसीसी साहब जो हैं उन्होंने ये कहा कि जर्मनी अगर इस प्रकार के लॉज लेकर आएगा, रूल्स लेकर आएगा, तो उनके देश यानी कि Botswana के लोग जो हैं वो तो गरीब हो जाएंगे, वो तो मीन्स खत्म हो जाएंगे। उसके पीछे रीजन क्या है पता है? यूरोपियन यूनियन के देश जो है ना, उन सारे देशों में सबसे ज्यादा trophies अगर कोई इंपोर्ट करता है तो दैट इज जर्मनी। मैं फिर से रिपीट करूं, यूरोपियन यूनियन के जो देश हैं 27 कंट्रीज है ना, तो इन सारे देशों के अंदर जो trophies हैं hunting trophies, इनको इंपोर्ट किया जाता है और इसमें सबसे बड़ा इंपोर्टर अगर कोई है तो that is Germany. और मसीसी साहब का कहना यह है कि ये हंटिंग जो है ना, इसकी वजह से Botswana के जो लोग हैं उनकी मदद होती है। और Botswana की सिचुएशन यह है कि दुनिया में सबसे ज्यादा हाथियों की पॉपुलेशन अगर किसी देश में है तो that is Botswana. पता है कितने हाथी हैं Botswana में? लगभग लगभग एक लाख तीस हजार जितने हाथी हैं, राइट, वन लाख थर्टी थाउजेंड जितने हाथी हैं वहां पर। तो Botswana के लोगों के लिए, वहां की सरकार के लिए हाथी जो है ये एक बहुत बड़ा इश्यू बन चुका है, एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम, हेडेक बन चुका है। जनरली हम कहते हैं ना एलिफेंट इन द रूम, अंग्रेजी में कहते हैं, यानी कि जो बड़ा प्रॉब्लम होता है तो उसको कहते हैं एलिफेंट इन द रूम। तो आयरोनिकली Botswana के लिए elephant in the room is itself the huge population of elephant. अब इस पर नजर डालते हैं कि ऐसा क्यों, Botswana में इतनी ज्यादा पॉपुलेशन क्यों हो चुकी है। Botswana जो है वो elephants के लिए एक सेफ हेवन है। बाय द वे ये Botswana का मैप है आपकी स्क्रीन पर, एंड I am sure दोस्तों आपने ऑब्जर्व किया होगा कि मेरी जो डिस्कशंस होती है, मैप्स जो होते हैं ना, सॉरी वीडियोस जो होते हैं, तो आई यूज मैप्स, मैं फ्लैग्स का इस्तेमाल करता हूं, I use good quality graphics and things, ताकि चीजें जो है वो बहुत ही गहराई से आपके अंदर उतर जाए और जो टॉपिक हमने एक बार डिस्कस किया उस टॉपिक के साथ जुड़ी हुई सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हमेशा के लिए आपको याद रह जाए और खास करके एग्जामिनेशन में आपको काम आए तो वो सारी छोटी-छोटी चीजों को ध्यान में रखते हुए आई डिजाइन माई लेक्चर्स। तो आई एम श्योर इसके लिए आप डेफिनेटली लाइक बटन को प्रेस जरूर करेंगे। नाउ Botswana जो है ये सेफ हेवन इसलिए बन गया क्योंकि नंबर वन Botswana में स्टेबल गवर्नमेंट थी और सेकंड चीज है कि लोगों की पॉपुलेशन जो है Botswana में ये काफी कम है, तो african elephants जो है तो उनको यहां पर एक फ्री हैंड मिल गया। दूसरी चीज, अब देखिए I am sure we all know कि एलिफेंट जो है ना is a very very intelligent animal और हमारे अंदर एक चीज होती है, इसको कहते हैं, हमारे दिमाग के अंदर इसको कहते हैं हिपोकैम्पस। हिपोकैम्पस जो है ना वो रास्तों को याद करने के लिए, नेविगेशन के लिए plays a very very important role. अब कहते हैं कि हाथियों का जो हिपोकैम्पस होता है ना वो बहुत ज्यादा डेवलप्ड होता है and this is a fact as well कि एक छोटा सा हाथी का बच्चा जो है, राइट, let's say कि फीमेल, क्योंकि हाथी जो है ना उसमें मेट्रियार्कल सिस्टम है, जो दादी होती है she is the head of the herd, जो ग्रुप है उसकी जो फैमिली है हाथियों का, तो उसकी जो मेन बॉस है that is दादी। तो ये दादी जब छोटी सी बेबी एलिफेंट थी उस समय पर अगर वो अपनी दादी के साथ या फिर नानी के साथ किसी जगह पर पानी पीने के लिए गई है तो 30-40 सालों के बाद अगर फिर से वहां पर जाना पड़े and when this baby elephant now अगर ये दादी बन चुकी हैं, हेड ऑफ द ग्रुप बन चुकी हैं, तो इसको वो भी चीज याद होगी कितने साल पहले हम यहां पर गए थे। तो हाथी जो होते हैं they are very very intelligent animals. तो नामीबिया और अंगोला जो देश हमने देखे, यहां पर क्या हुआ, यहां पर Conflict और ये सारी चीजें चलती रही, स्टेबिलिटी नहीं है गवर्नमेंट की एंड थिंग्स लाइक that, तो इसकी वजह से यहां पर poaching बहुत ज्यादा होता था, हाथियों का शिकार धड़ाधड़ होने लगा और इस वजह से ये जो हाईली इंटेलिजेंट elephants हैं उन्होंने ये तय किया कि ये चोबे रिवर जो है उनको वो क्रॉस नहीं करेंगे। तो यहां पर देखिए ये चोबे नेशनल पार्क है and this is the river here, right. ये जो नदी है ना, ये नदी एक प्रकार की बॉर्डर के तौर पर काम करती है। तो हाथियों ने यह तय किया कि भाई हम अंगोला नहीं जाएंगे, हम दूसरे देशों में नहीं जाएंगे, Botswana जो है it is very very safe for us. तो फिर इन्होंने ये चोबे रिवर को क्रॉस करना ही बंद कर दिया और इसकी वजह से माइग्रेशन बंद हो गया। और पहले से भी ये चोबे रिवर वाला जो पार्ट है ना, ये हाथियों के माइग्रेशन का एक बहुत ही फेमस रूट रहा है, तो हाथियों ने इस रूट को यूज करना बंद कर दिया। इसके साथ Botswana में Conservation को लेकर रूल्स एंड रेगुलेशंस पॉलिसीज काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट हुआ करती थी। 2013 में Botswana की सरकार ने यह आदेश दिया था कि अगर आप किसी पोचर को देखें तो सोचिए मत, गोली चला दीजिए, शूट टू किल जो हम कहते हैं ना, शूट एट साइट, तो ऐसे ऑर्डर्स दिए गए थे 2013 में। फिर ट्रॉफी हंटिंग पर Botswana की सरकार ने 2014 में बैन लगा दिया। और you know उससे पहले ऐसा था कि आपके पास ऑफिशियल गवर्नमेंट का लाइसेंस होना चाहिए if you want to play trophy hunting, आप इलीगली नहीं कर सकते, लेकिन 2014 में तो इस पर भी बैन लगा दिया। और ये कुछ ऐसे रीजंस हैं जिसकी वजह से Botswana देश में हाथियों की पॉपुलेशन जो है वो काफी ज्यादा एक्सासरबेट होने लगी, प्रोलिफरेट होने लगी। सिक्सटीज में देखिए, नाइनटीन सिक्सटीज में, अर्ली नाइनटीन सिक्सटीज में Botswana में दस हजार जितने हाथी हुआ करते थे। मिड नाइनटीन नाइंटीज में अस्सी हजार हाथी हो गए। और आज जैसे मैंने देखा ना कि एक लाख तीस हजार जितने हाथी हैं, you will be surprise to know कि पूरा जो Botswana है उसका फोर्टी परसेंट जो है उसमें हाथियों का राज है। हाथी इतने बड़े एरिया में फैले हुए हैं, राइट। तो ये चीजें हैं जिसकी वजह से हाथियों का जो आप कह सकते हैं त्रास या फिर हाथियों का जो एक प्रकार का जो इश्यू है ये काफी बढ़ चुका है। That's why the elephant in the room is itself the elephant. तो पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है, इसकी वजह से ह्यूमन एनिमल Conflict काफी ज्यादा बढ़ने लगे हैं। अब हाथियों की पॉपुलेशन ज्यादा तो वो क्या करते हैं कि घरों को उजाड़ देते हैं, खास करके रूरल कम्युनिटी, वहां पर जो खेती बाड़ी करते हैं, क्रॉप उगाते हैं जो किसान, तो उनका क्रॉप जो है वो फसलें, फसलों को नष्ट कर देते हैं। अगर आप फ्रूट वेजिटेबल्स उगाते हैं तो हाथी ये सारी चीजें खा जाएंगे। फिर पानी पी जाते हैं, पूरा पानी खत्म कर देते हैं, क्रॉप को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। और अगर उनके हाथ में कोई इंसान आ गया या फिर गाय भैंस एक्सेट्रा, तो इन, इनको भी कुचल देते हैं, राइट। जब इनका झुंड निकलता है तो ये सारी चीजें होती हैं। और गवर्नमेंट की तरफ से जो कॉम्पनसेशन मिलता है किसानों को, रूरल कम्युनिटीज को, वो भी उतना पर्याप्त नहीं है। तो इतनी बड़ी पॉपुलेशन की वजह से ये सारे इश्यूज हो रहे हैं। इसी के साथ क्योंकि यहां पर अब 40% एरिया में हाथी हैं, तो दूसरी स्पीसीज के लिए भी ये खराब है। हाथी क्या करते हैं, जो पेड़ होते हैं उनको तोड़ देते हैं, उखाड़ देते हैं, राइट, कुछ पेड़ों को वो खा जाते हैं, बहुत ज्यादा पानी कंज्यूम करते हैं। तो इसकी वजह से जो दूसरे वाइल्ड लाइफ एनिमल्स हैं तो इनके जीवन पर भी काफी ज्यादा स्ट्रेस हो रहा है because of this huge population of elephants. अब सॉल्यूशन के बारे में कुछ ऐसी चीजें सामने आई है। तो Botswana जो है उसने कुछ ऐसी चीजें की, कुछ ऐसे एफर्ट्स किए कि भाई कुछ हाथी जो हैं तो इनको डोनेट कर दिया दूसरे देशों को। 2023 में 8000 जितने हाथी अंगोला को दिए। फिर 2022 में 500 जितने हाथी जो हैं ये मोजाम्बिक को दे दिए। लेकिन इसकी कोई इतनी ज्यादा कोई इंपैक्ट नहीं आई क्योंकि 1.3 लाख जितने हाथीज हैं और कॉन्ट्रासेप्शन और ये सारी चीजें जो हैं वो भी उतनी ज्यादा इंपैक्ट नहीं कर रहे क्योंकि पॉपुलेशन ही इतनी ज्यादा है।
और सरकार ने 2019 में तो जो ट्रॉफी हंटिंग पर जो बैन था इसको भी हटा दिया। और अब आर्ग्यूमेंट यह है कि भाई इतने ज्यादा नंबर्स में है हाथी और जो हंटिंग करने के लिए आते हैं ना वो एक हाथी के लिए पचास हजार डॉलर पे करते हैं। तो it's a big amount, right, fifty thousand dollars. तो ये जो पैसे हैं सरकार ये कहती है कि इससे लोकल इकोनॉमी को काफी ज्यादा मदद मिलती है। सरकार का कहना यह है कि 2021 में ये जो लोकल कम्युनिटीज हैं इनको पांच million dollar, means not like in one shot, लेकिन ओवरऑल पांच मिलियन डॉलर जो है वो 2021 एक साल में मिले। और साउथ अफ्रीका का एग्जाम्पल दिया जाता है, साउथ अफ्रीका का एक आंकड़ा यह दिया जाता है कि 2018 में साउथ अफ्रीका में लगभग लगभग आप समझ लीजिए 250 मिलियन डॉलर जो हैं ये हंटिंग की ट्रॉफी हंटर्स की वजह से इतने पैसे जो है वो इकोनॉमी में ऐड हुए और लगभग 17,000 जितने लोगों को jobs milli because of this trophy hunting. ये साउथ अफ्रीका का 2018 का आंकड़ा सरकार ने सामने रखा है। अथॉरिटीज का कहना यह है कि ये स्पीसीज को भी काफी ज्यादा मदद करता है। वे स्पीसीज जिनको हंट डाउन किया जाता है ना, तो अल्टीमेटली लॉन्ग रन में स्पीसीज की मदद होती है। देखिए ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये Botswana की जो सरकार है, वहां की जो लोकल अथॉरिटीज है वो कहती है। अब गवर्नमेंट जो है Botswana की वो ये कहती है कि भाई ये हंटर्स जो हैं ये काफी पैसे वाले हैं और इनके पैसों का इस्तेमाल जो है वो Conservation के लिए किया जा सकता है, जो प्रॉफिट्स हैं ये लोकल कम्युनिटीज के साथ शेयर किया जा सकता है। और एक चीज यहां पर यह भी बताई जाती है कि देखिए जितने पैसे आएंगे ना तो ये सारे देशों में करप्शन भी काफी ज्यादा है, तो लोकल कम्युनिटीज के बारे में यह भी कहा जाता है कि उनको उतने ज्यादा पैसे नहीं मिलेंगे, सबसे ज्यादा तो पावर में बैठे लोग हैं उनके पास सबसे ज्यादा पैसे आएंगे, बाकी के थोड़े बहुत पैसे जो है वो लोकल कम्युनिटीज के पास जाएंगे। तो ऐसी आर्ग्यूमेंट्स भी दी जाती है। For example animal rights advocates जो हैं वो कहते हैं कि पहले तो ट्रॉफी हंटिंग जो है it is very very unethical, और ट्रॉफी हंटर्स जो होते हैं वो कोई कमजोर हाथियों को मारने के लिए नहीं आएंगे, राइट। वो आएंगे तो they will Hunt down सबसे जो तगड़ा हाथी है, सबसे जो हेल्थी एलिफेंट है या फिर कोई भी जो स्पीसीज है जिसकी आपने परमिशन दी है, तो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट सबसे लार्जेस्ट को वो हंट डाउन करेंगे, सबसे बेस्ट जीन्स वाले जो हैं उनको हंट डाउन करेंगे। तो इसके साथ इससे ऐसा हो सकता है कि पॉपुलेशन जो है वो इतनी ज्यादा डिक्लाइन हो जाएगी कि आज पॉपुलेशन ज्यादा है लेकिन कल ये एक्सटिंक्ट भी हो सकते हैं, राइट। तो इस प्रकार के भी बड़े बड़े थ्रेट्स डेफिनेटली हैं। करप्शन का भी एक इश्यू है, तो it's not that simple, right. It's like a catch 2022 situation कि भाई क्या करे क्या ना करे, क्या परमिशन देनी चाहिए। एक तरफ लेजिट इश्यूज भी हैं कि हाथियों की पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है, रूरल कम्युनिटीज के लिए वहां पर जीना जो है it's nearly impossible. फिर दूसरी जो आर्ग्यूमेंट दी जाती है that is एक ह्यूमेन सोसाइटी इंटरनेशनल है, एच एस आई, आप सर्च करेंगे आपको इसका डेटा मिल जाएगा, ह्यूमेन सोसाइटी इंटरनेशनल। तो ये Conservation ग्रुप है, तो इसका आंकड़ा ये कहता है कि भाई आठ अफ्रीकन देशों की जो अगर आप जीडीपी देखेंगे तो हंटिंग की वजह से उनकी जीडीपी में सिर्फ और सिर्फ 0.03% का एडिशन हुआ है, और जॉब में भी टूरिज्म रिलेटेड जॉब जो है उसमें भी 0.76% का ही एडिशन हुआ है। तो it's not that easy decision, right. इतना कोई सिंपल सॉल्यूशन नहीं है कि भाई आप हंटिंग अलाउ करें या फिर ना अलाउ करें। लोकल कम्युनिटीज, पड़ोसी देशों को मिलकर इसका एक सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा। हाथियों को यह पता चलना चाहिए कि it is safe to travel to different parts of Africa. अगर ये चीज हो गई then I believe कि एक सॉल्यूशन, एक लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन इसका निकाला जा सकता है। That's everything from my side. Thank you very much for your love and support. Do check out the Limitless Leadership Program. It is available on Study Glows. और interesting reels और shorts के लिए do check out my YouTube channel. Jai Hind.